Hello friends, welcome to JDS EDUCATIONAL ACADEMY. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं army public schools online screening test 2022 के रिजल्ट के बारे में। सो फाइनली आपका रिजल्ट आज दोस्तों आ चुका है और आई होप आप लोगों ने अपना score card डाउनलोड कर लिया होगा। अब बात आती है कि जिन लोगों का score card आ चुका है अब उनको आगे क्या करना होगा, यानी नाउ व्हाट नेक्स्ट। आपको APS में जॉब्स कैसे मिल सकती है, state second and state third क्या है फ्रेंड, आपको सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि आप लोगों के बहुत बच्चों के कमेंट आ रहे हैं कि सर आगे क्या करना है, प्लीज़ हमें बताइए, गाइड कीजिए। तो उस कमेंट को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को बनाया जा रहा है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं सो टीचिंग से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा। हमारा ये चैनल मेनली फ्रेंड्स एसएसटी को डेडिकेटेड है, सो यहाँ पे एसएसटी एकेडमिक्स की भी तैयारी करवाई जाती है। इससे अलावा टीचिंग से रिलेटेड जितनी वैकेंसीज जितनी भी अपडेट है फ्रेंड्स आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ही मिल जाता है। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा, आपसे जस्ट यही रिक्वेस्ट है फ्रेंड। सुनाओ अब बात करते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या है जिनका score card आ गया है। सो ये AWES की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जब आएंगे आप, सो ये जनरल इंस्ट्रक्शंस तो जो स्टार्टिंग में आया था उसी के थ्रू मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ। उसके अलावा इसके बाद का प्रोसेस भी आपको दोस्तों बता दूंगा। तो यहाँ देखिए जो स्टेज वन दिया गया था selection process का, वो selection process में पहला स्टेज क्या था आपका, stage one online screening test and online screening test will be conducted on fifth और सिक्स नवंबर 2022 for the vacancies that would be arise during the academic year 2022 तेईस चौबीस। तो ये पाँच से छः नवंबर को एग्जाम्स करवा लिया गया है जो वैकेंसीज आने वाली 2023-24 में। This test will be the conducted centrally and online by the agency identified by H Q AWES to ensure the uniform quality of teacher in till Army public schools. Those who have appeared in the examination will be the given a scorecard which shall be the valid for the life, uh, for life provided the candidates picks up the teachingjobs within the 3 year forms of the dates of passing an online screening test in any case affiliated schools for the continuous duration of at least 1 year. इन्होंने यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि जो भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट में, अगर वो क्वालिफाइड होते हैं, अगर उनको score card मिल जाता है तो वो जो score card रहेगा मिनिमम तीन साल के लिए आपका, सॉरी मैक्सिमम तीन साल के लिए आपका वैलिड होगा। बट अगर आप किसी एक, एक साल किसी भी सी बी एस ई स्कूल्स में वर्क कर लेते हैं continue within the three year of score card, तो आपका जो score card रहेगा वो लाइफ टाइम तक के लिए वैलिड हो जाएगा। So score card will be the make candidate eligible appear for the remaining stage for the selection process. तो ये जो आपका score card है फ्रेंड, वो केवल selection process का एक नेक्स्ट स्टेज दिया गया है। Holder of the score card who want to improve their scores. इसके अलावा मान लो कोई अगर इस रिजल्ट को और इम्प्रूव करना चाहता है तो नेक्स्ट बार जो वैकेंसीज आएगी दोबारा से फॉर्म आएगा उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। Those desirous of upgrading themselves, example candidates holding the score card TGT may now want to the obtained card PGT having the uh, acquire additional qualification. तो बस यही कि TGT वाले PGT के लिए अब आगे score card को इम्प्रूव करने के लिए एग्जाम दे सकते हैं। यहाँ पे लिखा नोट में, please note that the holding of score card by itself does not entail a candidate for the for an appointment as a teacher in any army public schools. It is only renders the candidates eligible for the stage of second और थर्ड स्टेज। यहाँ पे क्लियरली लिखा कि आपका score card जो है केवल आपको एलिजिबल बनाता है बनाता है सेकंड और थर्ड स्टेज के लिए। सो, यहाँ पे मैं पहले आपको सेकंड और थर्ड स्टेज बता देता हूँ, उसके बाद वैकेंसीज किस तरीके से आती है, उसमें अप्लाई कैसे करना है, ये भी मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को इस बिना स्किप किए देखते रहिएगा फ्रेंड। नाउ सेकंड स्टेज आपका क्या है friend, interview. So as in the para second above the respective schools shall announce the vacancies available in their schools through the various means of like newspaper, school website, notice board. Candidates would have to apply in the response of their announcement advertisement. The interview may, may or not uh, be held at the location of schools. It may be held as per the uh, dis- uh, discretions of the local management of the convenient place at one place of other schools. तो यहाँ पे कह रहा है इंटरव्यू आपका कहीं भी हो सकता है जहाँ पे उनको कन्वीनियंट लगने वाला है। तो सेकंड स्टेज आपका दोस्तों इंटरव्यू, ये बात कंफर्म है। थर्ड है आपका call for the interview by the selection board. यहाँ पे लिखा हुआ है नेक्स्ट राउंड है इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा। Candidates who have apply for the post of regular teachers और interview by the central selection board CSB. Those boards are ordered by the chairman board of administration at least 6 command headquarters. Similarly, the candidates who apply for the post of the teacher under the fixed terms employment are interviewed by the local selection board uh, within the order of uh, local military authority. तो दो तरीके की आपकी जॉब है, एक तो आपका CSB जो कि 3 साल के लिए होगा आपका, और एक जो होता है LSB, LSB वो आपका 1 साल के लिए होता है, जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसीज आती रहती है। So both the selection board CSB और LSB after due approval from the board of the administration will lay down the cut uh, of the percentile for the per- uh, candidates who would be called for the interview depending upon the number of vacancies available and the location of employment. Cut, uh, cut off the percentile may vary from school to school. आपको केवल क्या करना है, अप्लाई करना है और आपके परसेंटाइल के बेस पे हर एक स्कूल्स की अलग-अलग परसेंटाइल और कट ऑफ हो सकती है फ्रेंड, उनकी वैकेंसीज और नंबर वैकेंसीज के हिसाब से। तो ये कट ऑफ जो है ज़्यादा भी जा सकती है और, और हाई भी जा सकती है। क्लियर है फ्रेंड। तो सेकंड जो राउंड है आपका इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा और आपके परसेंटाइल के बेस पे कट ऑफ निकाली जाएगी अलग-अलग हर एक स्कूल्स की। तो जो भी वैकेंसीज आएगी आपको वहाँ पे अपने परसेंटाइल जो रिक्वायर होगा उसके बेस से आपको अप्लाई करना होगा।
थर्ड स्टेज आपका क्या रहेगा, evaluation of the teaching skills and computer proficiency. इसमें मेनली चीज़ें क्या देखी जाएगी, for the language teacher written test comprising essay and the comprehensive of 15 marks of each will be the held along with the evaluations of teaching skills. Selection committee may also hold computer proficiency test if they uh, so desire. तो यहाँ पे आपका नेक्स्ट स्किल होगा जो एवोल्यूशन ऑफ टीचिंग स्किल यानी डेमोन्स्ट्रेशन होगा यहाँ पे। उसके बाद आपका सीबीटी यानी कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ काम आपको वहाँ पे कराए जाएंगे, जैसे वर्ड बनाना, मार्कशीट बना लेना, इस तरीके से आपसे कुछ ना कुछ कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेज था। टोटल ये तीन स्टेजेस रहेंगे आपके। इसके अलावा नोट में जो लिखा हुआ है ये भी देख लेते हैं कि नोट सेकंड और third stage will be the held in the tandem under the agencies of the board of administration of headquarter command school management. The interview shall be the shall be for a group of schools called a clusters and the selected candidates for only the regular uh, category may be appointment in any one of the schools in the clusters. Cluster uh, wise list of army public schools is given in annexure 1. तो आप लिखा बाकी जो नेक्स्ट वैकेंसी रेगुलर वैकेंसी निकलती क्लस्टर स्कूल्स की, क्लस्टर मतलब ग्रुप ऑफ स्कूल्स हो गया फ्रेंड, यानी बहुत सारे स्कूल्स को मिला के क्लस्टर स्कूल्स बनते हैं जिसकी लिस्ट नीचे दी हुई है। अगर मान लो क्लस्टर स्कूल्स की वैकेंसीज आती है तो उन, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उन क्लस्टर स्कूल्स में से किसी में भी आपको ज्वाइनिंग दी जा सकती है, लेकिन आपको अप्लाई किसी एक ही क्लस्टर स्कूल्स में करना होगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये सारे क्लस्टर स्कूल्स की लिस्ट है, ये सारी। तो ये क्लस्टर स्कूल्स की वैकेंसी अलग अलग आती है और जैसे जैसे वैकेंसी आएगी फ्रेंड मैं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर उसकी अपडेट भी देता रहूँगा, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। टोटल जो क्लस्टर स्कूल्स है फ्रेंड वो है आपके 35, ठीक है। तो इन क्लस्टर स्कूल्स की वैकेंसीज अलग अलग आती रहती है। तो ये सारी डिटेल थी कि आपका क्या क्या प्रोसेस रहने वाला है। अब मैं एक बार आपको जो वैकेंसीज आती है वो भी आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक वैकेंसी आई हुई है, यहाँ पे नोटिफिकेशन में दिख रहा होगा आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो इस वैकेंसीज पे आपको क्लिक करना है। हर एक स्कूल्स की इसी तरीके से वैकेंसी आएगी। यहाँ पे बस मैं नॉर्मल एक एप्लीकेशन फॉर्म ले रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे सारी आपकी क्वालिफिकेशन दी होगी, कब लास्ट डेट होगा ये लिखा होगा यहाँ पे क्लियरली कि आपको कब तक ये सारी लिखी होगी। और आपको क्या करना होगा, बस एक डीडी बनवाना होगा जिस भी स्कूल्स की वैकेंसीज आएगी उसके नाम से, और एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा फ्रेंड। एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से फिल करना है इसके वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है पहले से ही, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा फ्रेंड। तो आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके और अटैच करके आपको क्या करना होगा, पोस्ट कर देना होगा स्कूल को, जिस स्कूल में भी वैकेंसीज आएगी लास्ट डेट से पहले पहले।